चलिए अब सीदे आपको लिए चलते हैं लाइव लखनाव जहां डॉक्टर शामर पसाद मुकर्जी के पुर्णेतिती पर कारिक रमाजित किया गया है भारती जन संग के संस्थापक अध्यक्स महान राश्ट भक्त पखर सिक्सावीद डॉक्टर स्यामा परशाद मुकर्जी जी के और शट्वे पलदान दिवस के अशर पर हम प्रदेश वाशियों की ओर से उनकी स्मिर्थियों को नमन करते भे उन्हें बिनम्र सर्धान जलिये रिपित करते हैं हम सब जानते हैं कि डॉक्टर स्यामा परशाद मुकर्जी देश के एक महान देश भक्त थे स्वतन्तरता संग्राम सेनानी थे महान सिक्सावित थे और भारतिय जन्संग के संस्थापक अध्यक्स भी थे जब देश के अंदर जब देश आजाद होड़ा था तो स्वतन्तर भारत में देश के अंदर उद्योग मंत्री के रूप में अपनी लेखने सेवाओं को देते हुए उन्होंने देश को एक विजन दिया था लेकिन जब कॉंग्रेस पार्टी की सरकार की कथित तुष्टी करण की नीतियों के कारण उन्होंने सरकार से लग हट करके भारत माता की सेवा के लिए अपने आपको समर्पित किया भारतिय जन्संग के सस्थापक अध्यक्स बने और जब कॉंग्रेस नेत्रित्यों की सरकार ने संबिधान में चुक्चाप चोरी छिपे धारा 370 को जोड़ने का कुच्चित कारे किया था तो उसका प्खर विरोध शतंद्र भारत में जिस महापुरुष ने किया था वह नाम था डॉक्टर स्यावा प्रशाथ मुखर जी का उन्होंने उस समय एक नारा दिया था एक देश में दो प्रधान दो विधान और दो निसान नहीं चलेंगे इसके खलाब उन्होंने आंदोरन चलाया और एक साजिस का सिकार बने 1953 में आज ही के दिन उनका महान बलिदान भारत की एकता का अधार बना दॉक्टर स्यावा परशाद मुखर जी ने जो सपना देखा था हम सब अविनिंदन करते हैं भारत के सुष्षी प्रधान मंत्री सी नरेंदर मोदी जी का ग्रह मंत्री मानेसी अमित साजी का जिन्होंने डॉक्टर स्यावा परशाद मुखर जी के सपने को साकार करते हैं पाँच अगस्त दोहजार उन्नीस को कस्मीर में धारा तिनसा सत्तर को पूरी तरह समप्त करते हैं वहां के विकास की एक नई रोक्रेखा तयार करते हैं जमो कस्मीर को ही विकास की मुख्यधारा से जोडने और भारत देश से आतंगबाद के समोन नास करने के संकल्प को आगे बढ़ाए आज जमो कस्मीर एक नए ओज और तेज के साथ विकास की मुख्यधारा से जोड़ करके लोक्तंत्र की एक नई भोर के साथ आगे बढ़ रहा है जिस जमो कस्मीर में लगातार वहां के मुल्य और आदर्सों को रोकने और रोंदने का प्रियास आजादी के बाद धारा 370 लागों होने के बाद नंतर हुआ अल जमो कस्मीर के अंदर हर अनागरिक विकास की मुक्यधारा के साथ जुड़ी रहा है लेकिन साथ साथ उस जमो कस्मीर के अंदर एक अने बाद तो देखने को मिल लही है कि अनुसुची जाती जन जाती बन जारा और गुजर समाज के लोगों को भी आरक्षन की सुविधा का लग वहाँ पर प्रदान किया जा रहा है विकास की मुक्यधारा के साथ पुरे जमो कस्मीर को जोडने का जो एक कारिक्र मर्तमान में चला है और भारत के सम्मिधानिक प्रावधानों के अंतरगत हर एक नागरिकों समिधान प्रदत अधिकार वहां पे प्रवान के जा रहे हैं यही तो सपना डॉक्टर शावा प्रशाथ मुखर जी का था आज उनके 68 वे बल्दान दिवस के उसर पर हम उस वहां मानाओं को उनकी स्मिर्तियों को नवन करते हुए बिनम्र सरधान जली रिपित करते हैं भारत की एकता रखंडता का जो पार्थ हुनोंने पढ़ा आज इस संकल्प चर्तार्त हुए हैं होते ले दिखाई दे रहे हैं और एक भारत स्रेष्ट भारत की पलकल्पना आज साकार होती भी दिखाई दे रही है यही डाक्टर मुखरजी के प्रती भारत राश्ट की बिनम्र सरधान जली है धन्यवाद झाल्पना झाल